Good morning students, how are you बेटा? अच्छे हैं आप लोग? बेटा हमने हमारी पाठ्य पुस्तक मेधा, इसका पाठ पाँच, Taraju chuhe kha gaye, इस कहानी को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लिया है और समझ लिया है, है ना। इसके अपन ने क्वेश्चन आंसर भी कर लिए बेटा और बुक एक्सरसाइज भी कर ली है। अब बारी है हमें अपने आप को जांचने की कि हमें वो कहानी कितनी समझ में आई है, ठीक है। इस कहानी में हमने पढ़ा बेटा कि एक नगर में धनी नाम का एक व्यापारी रहता था, खूब अमीर था, खूब पैसा था उसके पास, खूब धन था। तो लेकिन उसके ऊपर खूब कर्जा भी चढ़ गया था। तो कर्जा चढ़ गया तो उसने सोचा कि मैं नगर से बाहर दूसरी जगह जाकर के अपने भाग्य को आजमाता हूँ और धन कमा के लाता हूँ। तो उसने क्या करा, वो कर्जा चुकाने के लिए अपनी सारी संपत्ति को बेच दिया, लेकिन एक तराजू उसने रखा जो जो उसकी रोजी रोटी थी, है ना। उस तराजू को उसने सोचा मेरे दोस्त के पास, मित्र के पास उसको संभाल के रख देता हूँ, जब वापस आऊँगा तो मैं उससे वापस ले लूँगा। तो कुछ सालों के बाद जब वह लौटकर अपने नगर को आता है तो अपने मित्र सोहनलाल के पास वापस जाता है कि लाओ भाई मेरी तराजू वापस दो। तो सोहनलाल उससे कहता है कि भैया तुम्हारी जो तराजू है उसको तो चूहे खा गए। अरे ये समझ गया धनी राम कि इसके मन में पाप आ गया है। तो उसने एक ट्रिक लगाई, एक युक्ति लगाई। उसने कहा भैया मैं घर जाते समय आपके बेटे को लेकर जाऊंगा और नदी पर नहाते हुए मैं घर निकल जाऊंगा, तो वो मेरे कपड़ों का नदी पर ध्यान रख लेगा। उसने कहा ठीक है ले जाओ। तो वो बेटे को ले जाता है। तो लेकिन वो खुश हुआ सोहनलाल कि चलो इसके दिमाग से तराजू की बात निकल गई, है ना। तो फिर उसने क्या किया, जब थोड़ी देर के बाद धनीराम वापस लौटा तो खाली हाथ बिना बेटे के लौटा। तो बोलता है सोहनलाल, अरे मेरा बेटा कहाँ है? तो वो बोला कि उसको तो एक बाज आया था, पक्षी, वो उड़ा के उसको उठा के ले गया। तो दोनों लड़ने लगे आपस में, ऐसा होता है क्या, कोई पक्षी बच्चे को ले जाता है? दोनों लड़ते लड़ते एक नगर सेठ के पास पहुंचते हैं, उससे न्याय करवाते हैं। तो सेठ दोनों को डांटता है, कभी ऐसा हुआ है, लोहे की तराजू को चूहों ने खाया है और बच्चे को पक्षी बाज उठा के ले जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तो नगर सेठ धनीराम को डांटता है, उसको कहता है उसके बच्चे को वापस ला के दो, और सोहनलाल से कहता है तुम इनकी तराजू को वापस ला के दो। तो दोनों इस तरह से वो न्याय करता है। तो जैसे को तैसा, तो सोहनलाल ने उसके साथ गद्दारी करी तो धनीराम ने भी उसके साथ वैसा ही किया। तो हमें टिट फॉर टेट वाली बात है, इसको समझ में आया। और ये इतना पाठ हमने पढ़ा था बेटा। और अब बारी है अब इसकी वर्कशीट की, ठीक है। वर्कशीट में पहला प्रश्न है, जो उत्तर सही हो उस पर सही का निशान लगाइए। तो क है, नदी का समानार्थी शब्द है जलाशय, सरोवर, सरिता। इन तीनों में से जो सही है बेटा उस पर आपको टिक करना है। ख है, व्यापार करने वाला, इस वाक्यांश के लिए एक शब्द आएगा व्यापारी, दुकानदार, नगर सेठ, तीनों में से जो शब्द सही है उस पर आप टिक करेंगे। अब प्रश्न दो है, निम्न शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। विलोम शब्द माने विपरीत अर्थ वाले शब्द, ऑपोजिट्स, उल्टे अर्थ वाले शब्द, है ना। पहला है बेटा दोष, दोष का विपरीत आपको यहाँ लिखना है। और ख है शहर, शहर का विलोम शब्द आपको यहाँ लिखना है। ग है लाभ, लाभ का उल्टा आपको यहाँ लिखना है। और पुराना, पुराना का जो विलोम शब्द है वो आपको खाली जगह में लिखना है। अब है प्रश्न तीन, प्रश्न तीन में है बेटा निम्न शब्दों के स्त्रीलिंग रूप पर गोला लगाइए। क है चूहा, चूहा का स्त्रीलिंग क्या होगा? चूहिया या चूही, दोनों में से एक पे आपको गोला लगाना है। ख है सेठ, सेठ का विलोम, ए, सेठ का दूसरा लिंग क्या होगा? स्त्रीलिंग सेठानी या सेठनी, दोनों में से जो सही है उस पर आप गोला बनाएंगे। ग है लड़का, लड़का का स्त्रीलिंग क्या है? लड़की या लड़के। और घ है बेटा, बेटा का स्त्रीलिंग क्या है बेटा? बेटे या बेटी, दोनों में से एक जो सही है उस पर आप सर्कल बनाएंगे, गोला बनाएंगे। अब है प्रश्न चार, निम्न वाक्यों में बताइए कि रेखांकित शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है या जातिवाचक संज्ञा। तो क है धनीराम दिल्ली चला गया, तो दिल्ली शब्द व्यक्तिवाचक है या जातिवाचक आपको यहाँ लिखना है। ख है ईश्वर की कृपा से उसने धन कमाया, तो ये व्यक्तिवाचक है या जातिवाचक आप यहाँ लिखेंगे, ठीक है। अब है बेटा प्रश्न पाँच, सोहनलाल कौन था? सोहनलाल कौन था, इसका उत्तर आप यहाँ लिखेंगे नीचे और वर्कशीट को कंप्लीट करके हमारे पर्सनल नंबर पर आप सेंड करेंगे, ठीक है। आज की कक्षा यहीं समाप्त होती है, धन्यवाद।